मित्रों, आज हम एक ऐसे शहजादे की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसका नाम का अर्थ होता है भाग्यवान, लेकिन उसके जीवन की कहानी कुछ ऐसी थी जो उसे बहुत दुर्भाग्य का सामना करना पड़ा। वास्तव में उसे इतिहासकारों ने इंसान कामिल बताया, लेकिन उसकी ज़िंदगी कुछ ऐसी उथल पुथल भरी रही कि उसे मौत भी सुकून नहीं दे सकी। ऐसा शहजादा, और उस सामान्य शहजादा नहीं, मुगल शहजादा। ऐसे मुगल शहजादे के बारे में आपको बताने चल रहे हैं इस वीडियो में। इस वीडियो को पूरी तरह से देखें और अगर पसंद आता है तो इसे लाइक और सब्सक्राइब भी करते रहें। एक ऐसा मुगल शाहजादा जिसके कि नाम का अर्थ होता है भाग्यवान, और वो मुगल शाहजादा सबसे ज़्यादा दुश्वारियों का सामना उसको करना पड़ा। उस मुगल शाहजादे का नाम था humayun. Humayun बाबर और उसकी बेगम माहिम का बेटा था। बाबर का सबसे बड़ा बेटा humayun। इसका जन्म 6 मार्च 1508 को हुआ था। बाबर ने इसका नाम humayun रखा। humayun का जो नामकरण किया गया वो इस, इस आधार पर कि एक पक्षी होता है हुमा। ऐसी मान्यता है कि हुमा पक्षी जिसके सिर पर बैठता है वो बहुत ही भाग्यशाली होता है। तो जो humayun छोटा था तो हुमा नाम का पक्षी इसके सर के पास आके बैठ गया। बाबर ने इसका नाम humayun रखा और humayun भाग्य का प्रतीक था। humayun की परवरिश होती गई, बड़ा हुआ। 18 वर्ष में इसने सैनिक सफलता भी प्राप्त की। हिसार और फिरोजा को इसने जीता और 23 वर्ष की अवस्था में ये बाबर के न रहने पर राजा भी बन गया, बादशाह भी भारत का बना। 23 वर्ष तक तो सब अच्छा चलता रहा, सफलताओं पर सफलताएं भी मिलती रही, लेकिन उसके बाद इसकी दुश्वारियों के दिन चालू होते। भाइयों से लड़ाई, राज्य में होने वाली जगह जगह पर पराजय, और एक ऐसा समय भी आया कि जब humayun को भारत की जो मुगल सल्तनत थी उसको छोड़ करके भागना पड़ा। अफगान सरदार शेरशाह के साथ हुए चौसा के युद्ध में 1540 में जब ये पराजित हुआ तो शरण लेने के लिए दर बदर भटकता रहा। इसके भाइयों ने इसको पनाह नहीं दी। 2.5 वर्ष तक सिंध से लेकर के भारत के रेगिस्तान के किनारे किनारे ये टहलता रहा और इन्हीं दुश्वारियों के दिनों में उसने एक विवाह भी किया। इसकी शादी हमीदा बानो बेगम से हुई, जो इसके छोटे भाई हिंदाल के आध्यात्मिक गुरु की पुत्री थी। हिंदाल का जो आध्यात्मिक गुरु था उसका नाम था मीर अली अकबर जामी। मीर अली अकबर जामी की पुत्री हमीदा बानो बेगम से इसका विवाह भी हो गया 29 अगस्त 1941 में, और इसी विवाह से अकबर का जन्म हुआ। हमीदा बानो बेगम और humayun जिस समय शरण की तलाश में थे, इन्होंने अमरकोट के राजा बीरसाल के यहाँ इन्होंने शरण ले रखी थी। वहीं अक्टूबर 1542 ईस्वी में अकबर का जन्म हुआ।
दुश्वारियां अभी भी पीछे थी। humayun को अमरकोट से भी भागना पड़ा और इसने शरण लेने के लिए स्थान चुना ईरान। ईरान में सफावी वंश का शासन था, ये वहां गया, लेकिन ईरान के सफावी वंश के शासक शिया थे। उन्होंने साफ-साफ humayun को बतला दिया कि आप शिया धर्म को अपनाते हैं और शिया धर्म को बढ़ावा देते हैं, तभी वो शरण दे सकते हैं। मजबूरियां क्या ना कराती, humayun को शिया धर्म भी अपनाना पड़ा। इसने ईरान के सफावी वंश के शासकों के यहाँ शरण ली और वहाँ ये 1542 से लेकर के 1555 तक शरणार्थी के रूप में रहा। 1555 में फिर से एक बार इसको भाग्य ने मौका दिया, ये भारत आता है और भारत में इसने सिकंदर शाह सूर को पराजित करके सरहिंद की लड़ाई में फिर से दिल्ली की गद्दी प्राप्त करता है। दिल्ली का सिंहासन फिर से अब humayun को प्राप्त हो गया, लेकिन दुश्वारियां अभी भी पीछे थी, दुर्भाग्य अभी भी पीछे था और मात्र 6 महीने तक ये शासन कर पाया। पुराने किले में दिल्ली में एक इमारत है शेरमंडल, जो अष्टकोणीय इमारत है और वो तैमूरी तथा सफाविद वास्तुकला की बहुत अच्छी प्रतीक की इमारत है। उस इमारत पर humayun ने अपना पुस्तकालय बना रखा था। एक शाम जब ये पुस्तकालय में था, अचानक आजान की आवाज आई। शाम का समय था, अजान अदा करने के लिए ये नीचे उतरने लगा। सीढ़ियों से इसका पैर फिसला और ये लुढ़कते लुढ़कते नीचे गिरा। इसके कनपटी पर चोट आई और उस चोट की वजह से humayun तीसरे दिन मर गया। humayun का स्वर्गवास हो गया। इतिहासकार लेन पूल लिखते हैं कि humayun जीवन भर लुढ़कता रहा और अंत में लुढ़कते लुढ़कते मर गया। humayun कभी भारत से सिंध के रास्ते ईरान, ईरान से फिर भारत और इस प्रकार अंत में शेरमंडल की सीढ़ियों से लुढ़क करके वो अपनी जान गंवा बैठा। तो ये कहानी थी एक ऐसे मुगल शहजादे की जो दुर्भाग्य का शिकार हुआ। मित्रों, आपको वीडियो कैसा लगा अपनी प्रतिक्रिया भी देंगे। चैनल को लाइक था सब्सक्राइब भी करते रहें। Thank.